हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप सब? मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं आपको बताऊंगी एक बहुत ही सुंदर और प्यारा सा रुमाल बनाना, कैसे बनाते हैं हम इस रुमाल को और कहाँ कहाँ हम इसका प्रयोग कर सकते हैं। जैसे कि हम मंदिर में जाते हैं, मंदिर में हमें किसी सामान के ऊपर ढक के ले जाना पड़ता है तो वहाँ भी काम आ सकता है। शादी ब्याह में जो भाजी बांटने जाते हैं तभी भी हम इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, या घर पर ही हम किसी सामान वगैरह के ऊपर ढकने के भी काम आ जाता है। कैसे बनता है ये रुमाल मैं आपको बताती हूँ, बड़े ही आसान और सिंपल तरीके से कैसे बनाते हैं इस रुमाल को। मैं आज आपको इसका तरीका बताऊँगी कैसे बनाते हैं। देखिए फ्रेंड्स, इसको बनाने के लिए सबसे पहले हमें ये सर्कल बनाना होगा और कैसे बनता है ये आगे डिज़ाइन मैं आपको बताती हूँ। देखिए फ्रेंड, इस रुमाल को बनाने के लिए हमें ये अपना जो सर्कल है पांच चेन लेके इस सर्कल को कंप्लीट कर लेना है। और उसके बाद हमें हर सर इसमें चेन में, जैसे जो हमारी चेन है, हर चेन में हमें दो बार डबल क्रोशिया लेते हुए चलना है। कोई भी जो हमारी ये चेन दिखाई देती है वो नहीं छोड़नी है, उसमें हमें हर किसी में डबल क्रोशिया लेते हुए चलना है, किसी में सिंगल किसी में डबल। कहीं कहीं पे आप डबल भी ले सकते हैं और लेना है आपको, और कहीं आप सिंगल भी ले सकते हैं, जिससे कि हमारा जो ये राउंड शेप है इसमें वो झोल ना आए और ये हमारा राउंड में बनता चला जाए। ये कंप्लीट करने के बाद मैं आपको बताती हूँ कैसे बनता है ये डिज़ाइन। देखिए फ्रेंड्स, ये सर्कल बनाने के बाद मैंने इस सर्कल को पूरे को इसमें दो दो बार डबल क्रोशिया लेते हुए, कहीं सिंगल भी लिया है तो कहीं डबल, जिससे कि हमारा झोल ना आए बीच में, ये बिल्कुल फ्लैट फ्लैट नज़र आए। उसके बाद हमें इसमें दो दो बार डबल क्रोशिया लेते हुए इसमें हमें बारह बारह भाग में इसको डिवाइड करना है। देखिए दो दो चेन लेनी है और दो दो ही ये इस तरीके से हमें इसको बारह भाग में डिवाइड करना है, यानी कि इसकी हमारी बारह कली बननी है। तो देखिए हम दो दो चेन छोड़ते हुए इस तरीके से हम इसे दो दो चेन बनानी है और दो दो बीच में छोड़नी है। इसमें क्या होता है कि कई बार हमें दो की जगह तीन चेन भी बनानी पड़ जाती हैं कि जिससे कि हमारा इसमें झोल ना आए और ये हमारा सीधा रहे, क्योंकि अगर झोल आ गया तो हमारा जो प्रोजेक्ट है वो नहीं बन पाएगा। तो इसी वजह से हमें कहीं इसमें तीन चेन भी लेनी पड़ सकती हैं और दो भी लेनी ही है। तो इस तरीके से आप इसे बनाते हुए बारह भाग में आपको इसे बांटना है, क्योंकि हमारी बारह कली बननी है। देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से मैं इसकी पूरे ये बारह कंप्लीट कर लूँगी। देखिए फ्रेंड, ये मेरा बारह भाग में बट चुका है। अब इसमें हमें आगे कैसे करना है, देखिए ये जो हमारा एक एक ये फूल है, इसके एक हमें पहले लेना है। इसको बिगनर भी आराम से बना सकते हैं, इसको बनाना बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है। देखिए एक हमें पहले लेना है और दो हमारे जो ये इसमें चेन है दो, ये देखिए इसके ऊपर दो चेन नज़र आएंगी आपको। ये देखो दो इसके जो हमने दो डबल क्रोशिया ले रखे हैं और उसके बाद एक इसके पास बाहर की साइड। ये देखिए यहाँ पे हमारे चार कंप्लीट हो गए। उसके बाद फिर से हम यहाँ दो चेन बना लेंगे। और फिर से ये हमारे जो दो ये हैं चेन इसकी, इसके ऊपर कंप्लीट करते हुए ये देखिए इस तरीके से फिर हम दो चेन बना लेंगे। इसी तरह से हमें ये पूरा राउंड कंप्लीट करना है। देखिए आगे कैसे बनाते हैं मैं बताती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, जितनी लंबाई आपको इसकी बढ़ानी है आप उतनी बढ़ा सकते हैं, जितना बड़ा आपको बनाना है। जैसे मैंने अब की बार चार लिए, उसके बाद ये जो चेन है ये हम अब की बार एक लिए, फिर दो लेंगे, फिर तीन लेंगे। इसी तरह इसकी लंबाई बढ़ाते हुए ये भी हमारे बढ़ते चले जाएंगे। ये छः हो जाएंगे, फिर आठ हो जाएंगे। इसी तरह जितना आपको सर्कल रखना है आप रख सकते हैं और आपका ये जो प्रोजेक्ट है बनकर हो जाएगा तैयार। और कैसे लगाते हैं इसके जो ये टसल्स हैं ये मैं बताती हूँ आपको। जब आपकी लंबाई कंप्लीट हो जाए तो आप इसमें जैसे आपको ये लगे कि आपने यहाँ तक बना लिया है और आपको ये जाली जो है बड़ी हो जाए जब आपकी, तो आप दूसरा भी शुरू कर सकते हैं और इसकी यहाँ से घटाई शुरू कर सकते हैं। यहाँ से एक एक फंदा हमारा घटना शुरू हो जाता है इसका क्रोशिए का, और ये एक एक यहाँ से बढ़ना शुरू हो जाता है। और कैसे लगाते हैं इसकी ये टसल्स जो इनको हम फुम्बन भी बोलते हैं, तो मैं बताती हूँ आपको कैसे बनाते हैं इनको।
देखिए फ्रेंड्स, जब आपकी ये लंबाई कंप्लीट हो जाए जितनी आपको रखनी है, उसके बाद जितना भी लंबा आपको ये टसल्स रखने हैं उतनी लंबाई चेन की ले लें। आप सात भी ले सकते हैं, आठ भी ले सकते हैं। उसके बाद आपको क्या करना है, ये इतना आपको इतनी लंबाई रखनी है तो आपको ये एक बहुत बड़ी चेन लेनी होगी ऐसे। देखिए, ये वाली चेन आपको एक थोड़ी बड़ी लेनी होगी। उसके बाद आपको ऐसे दूसरी चेन लेनी होगी, यानी कि जो ये आपकी चेन थी ये थोड़ी पतली थी, ये आपने एक मोटी चेन ली है। अब आपको क्या करना है, इस चेन के अंदर आपको बार बार ये रिपीट करना है। जितना भी मोटा आपको अपना ये, हम तो हिंदी में फुम्बन ही बोलते हैं, आप क्या बोलते हैं देख लेना, मुझे भी बताना कमेंट बॉक्स में आप क्या बोलते हैं। तो देखिए, जितना भी मोटा आप ये बनाना चाहते हैं फूल इसका, तो उतना बना सकते हैं और इसको बार बार इसमें लेने से ये बनकर हो जाएगी तैयार। देखिए, उसके बाद आप फिर से वही जितनी आपने चेन ली है, मैंने जैसे आठ चेन ली थी, ये देखिए, ये आप इस तरीके से, अभी थोड़ा चेन कम है, ये देखिए ये बिल्कुल जो है सेंटर में आएगा। ये देखिए इस तरीके से आप इसके बाद में ये टसल तैयार कर सकते हैं। और कैसा लगा मेरा डिज़ाइन और कैसा लगा बताने का तरीका कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। फिर मिलते हैं किसी नई और अच्छी वीडियो के साथ।